बिना टिकट कटाए ट्रेन में ट्रैवल करना और अपने फादर के लिए बस एक लेटर छोड़ देना कि वो उन्हें माफ़ कर दे, क्योंकि वो ऐसा करना नहीं चाहती थी, पर सिचुएशन ऐसी आ गई कि उन्हें घर छोड़कर भागना पड़ा। क्यों manisha rani अचानक इस तरह घर से भागी थी, उसके बाद उनके साथ क्या क्या हुआ और क्यों वो कहती है कि उन्हें किसी जंगल एरिया में ले जाकर रूम में लॉक किया गया था। तो हेलो my families, मैं हूँ Ayesha और welcome है आपका Story With Ayesha में। manisha rani का जन्म 10 जून 1994 को बिहार के एक छोटे से गाँव मुंगेर में हुआ था और उनके दो भाई और उनकी एक बहन है जिनका नाम शरीका रानी है। मनीषा की फैमिली बहुत कंजर्वेटिव है। अगर कोई लड़की गेट के बाहर खड़ी होती है या फिर छत पर रहती है तो उनके घर में कलेश होना शुरू हो जाता है और ये कलेश उनके अंकल की वजह से होता है, क्योंकि मनीषा के फादर बहुत सपोर्टिव है। हालांकि वो ये कभी नहीं चाहते थे कि मनीषा एक सेलिब्रिटी बने, पर वो ये जरूर चाहते थे कि मनीषा किसी बैंक में जॉब करे और अपना करियर बनाए। वो कहती है कि जब वो फिफ्थ क्लास में थी तभी उनके पेरेंट्स अलग हो गए थे और वो अपने फादर के साथ रहती थी। बहुत सारे लोगों ने उनके पापा को कहा कि वो दूसरी शादी कर ले, मगर उनके फादर का मानना था कि दूसरी शादी करने के बाद उनके बच्चों की परवरिश अच्छे से नहीं हो पाएगी। खैर, मनीषा और उनकी बहन ही पूरे घर को संभालती थी और सारा काम करने के बाद वो एक गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ने जाती थी। उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि उन्हें डांस और एक्टिंग करना बहुत पसंद था और उन्होंने डांस क्लासेस ज्वाइन भी किया था, पर टेंथ क्लास जाते जाते उनके फादर ने उनको डांस क्लासेस जाने से मना कर दिया और रीजन उन्हें ये बताया गया कि अब वो बड़ी हो गई है और ये सब नहीं कर सकती। मगर उनकी दीदी को उन पर बहुत भरोसा था, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकती थी। तभी उनकी एक फ्रेंड अपने आगे की पढ़ाई को कंटिन्यू करने के लिए कोलकाता जा रही थी और मनीषा को भी उनके साथ जाना था, क्योंकि उन्हें ये मालूम था कि मुंगेर में रहकर कुछ नहीं होने वाला, उन्हें बाहर तो निकलना ही पड़ेगा और उनके होम टाउन से कोई लड़की जा रही है, इसलिए उनके साथ जाना उन्हें कंफर्टेबल फील हो रहा था। उन्होंने अपने फादर को काफी कन्विंस करने की कोशिश करी, लेकिन उनके फादर नहीं माने, इसलिए वो बिना कुछ बताए बस घर पर एक लेटर छोड़कर वो स्टेशन पहुंच गई। लेकिन उनके पास उतने पैसे नहीं हो रहे थे कि वो टिकट खरीद सके, इसलिए बिना टिकट के ही उन्होंने ट्रेन में ट्रैवल करना शुरू कर दिया और कोलकाता में अपनी फ्रेंड के साथ उन्होंने रूम रेंट लिया। पर उनके पैसे खत्म हो चुके थे, इसलिए उन्होंने वेटर का काम करना शुरू किया। साथ ही वो बैकग्राउंड डांसर का भी काम करने लगी। एक दिन उन्हें पैसों की बहुत जरूरत थी और उस वक्त उनके पास पैसे नहीं थे। एक आदमी ने उनको कहा कि उन्हें बैकग्राउंड डांसर की जरूरत है और पर डे का उन्हें पाँच सौ रुपये मिलने वाला है। उन्होंने जाने अनजाने में हाथों कर दिया, लेकिन जब उन्हें ले जाया गया तो वो बहुत जंगल एरिया था। अगर उस जगह पर किसी को कुछ हो भी जाता है तो किसी को कुछ पता ही नहीं चलेगा। वो कहती है कि पहली बार वो ऐसी जगह पर आई जो उनके गांव से भी ज्यादा गांव था और वहाँ डांसर को बहुत ही गंदी तरीके से ट्रीट किया जा रहा था। अगर किसी को ड्रेस चेंज करना होता था तो एक कपड़े का टेंट रहता था जहाँ हर कोई चेंज करती थी, लेकिन वहाँ के लड़के इतने बदमाश थे कि उस टेंट में छेद करने की कोशिश करते थे और गंदे तरीके से टच करने की कोशिश करते थे। खाना भी उन्हें बहुत अजीब मिलता था जिसमें चावल से ज्यादा कंकड़ रहते थे। कुछ समय बाद उन्हें फील हुआ कि वो ऐसी सिचुएशन अब बर्दाश्त नहीं कर सकती, इसलिए मैनेजर से उन्होंने बात करा और अपने पैसे मांगने लगी। उस वक्त मैनेजर को डांसर की बहुत नीड थी और जब मनीषा ने जाने की बात कही तो वो बहुत गुस्सा हो गए और उन्हें रूम में लॉक कर दिया। उस टाइम मनीषा बहुत रोई और जैसे तैसे वहां से निकलकर वापस कोलकाता पहुंची, मगर उन्होंने गिव अप नहीं करा। उन्होंने dance India dance reality show में भी ट्राई करा, लेकिन वहां उन्हें रिजेक्शन ही मिला। फिर वो थक हार कर अपने गांव मुंगेर चली गई। तभी टिकटॉक भी उस टाइम नया नया आया था। उन्होंने छह से आठ महीने तक लिपसिंग और डांसिंग के कंटेंट बनाए। इसी दौरान उन्हें टोंट भी सुनने को मिली और उनके रिलेटिव्स ने उन्हें नचनिया का टैग दे दिया। तभी एक दिन उन्होंने ऐसे ही अपने रियल वॉइस पर कंटेंट बनाए जो बहुत वायरल हो गया। इसके बाद वो फेमस होती चली गई। तभी उन्हें मुंबई शहर से एक डायरेक्टर का कॉल आया था, जहां उन्हें टीवी शो गुड़िया हमारी सभी पे भारी में एपिसोडिक अपीयरेंस के लिए भी बुलाया गया था। मनीषा की टिकटॉक इतनी ज्यादा वायरल हो चुकी थी कि कई सारे सेलेब्स उन पर वीडियो बना रहे थे। उसी दौरान उन्हें पता चला कि दी कपिल शर्मा शो में कार्तिक आर्यन आ रहे हैं और वो भी उन्हें एज अ ऑडियंस देखने चली गई। कपिल शर्मा अपने ऑडियंस को शो में आने वाले गेस्ट से जरूर बात करवाते हैं। उस एपिसोड में कुछ ऑडियंस बुलाए गए जिन्हें अपने रियल वॉइस में डायलॉग बोलने थे। जब मनीषा ने कहा तो उनकी बातों से कार्तिक आर्यन बहुत इम्प्रेस हो गए और उनकी कॉन्फिडेंस की बहुत तारीफ करी और मनीषा वाली क्लिप सोनी चैनल ने अलग से यूट्यूब पर डाली जो काफी ज्यादा वायरल भी हो गई और यहीं से उन्हें मिला मौका big boss OTT का हिस्सा बनने का। मनीषा कहती है कि उनका सपना था कि वो big boss का हिस्सा बने और उनका सपना आज पूरा हो गया। भले ही उन्होंने बहुत स्ट्रगल करा पर उन्हें लास्ट में सक्सेस जरूर मिला। उन्होंने बताया कि कोलकाता में उनका एक बॉयफ्रेंड भी बना था जिन्होंने उनकी बहुत हेल्प करी थी। इसलिए लाइफ में जब मुश्किलें आती है तो सोल्यूशन भी साथ में लेकर आती है। जिस गांव में वो रहती थी वहां सिर्फ लोग टीवी पर ही सेलिब्रिटी को देखते थे, मगर सेलिब्रिटी बनने का कभी सोचते नहीं थे। उस गांव में रहकर उन्होंने सोचना शुरू किया और उस पर लगातार मेहनत करती चली गई और आज वो इस मुकाम तक पहुंची है कि उनके गांव के साथ साथ पूरी दुनिया उन्हें टीवी पर देखती है। तो ये थी एक छोटी सी Life Journey Manisha Rani के ऊपर। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। एंड अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या अभी तक हमारी फैमिली का हिस्सा नहीं बने हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ली और हमारी प्यारी सी फैमिली का हिस्सा जरूर बने।